हाई अब्रिवान मैं गीता वर्मा गीता किनो लाइफस्टाइल में एक बार फिल से आपका बहुत स्वागत करती हूं और मिद करते हूंगे आप लोग खुश हूंगे और अपनी लाइप को खुशी-खुशी जी रहे हूंगे और बहुत इंजॉय कर रहे हूंगे तो आज की कि लिए हूं हम bets करते हैंता कि जिए हमनगे उसमें धुक्त मोका करते हैं और साथ और यजया आपने अपाल केसे नों कि मैं इसके बाद दुबारा यूज है कि मुझे इतनी जलन हुई तेस्टे कि मेरी दुबारा हिम्मत नहीं हुई कि मैं फिर से यह बीस लगाओ अपनी शहरे बेस तो सकते हैं कि जब यह लगाते टाइम हमारे से इतनी जलन कर रही है फिर कि एक हो रहे है ओधे में रखते हुए मैंने ब्रीश है वो कर बंद कर दिया जबार इंसानी पितरत होती है कि हमें अगर थोड़ दिया है तो फिर मतलब लगाना तो है इसादी में जा रहे हैं पार्टी में जा रहे हैं बस गोरा दिखना है रहं को साफ लिखाना है जो ले कराना है तो उसके लिए से मैंने चाहिए कि अपनी सुद्ध बीच बनाई नैचुरल सीटों से घर में स्क्रीम की तरह है बड़ इसका जो रिजल्ट होता है वह हमिंचा के लिए होता है जब इसे रेगुलर आप यूज करेंगे न आपको हैबट हो जाएगी और जीरे जीरे आपका जो शेहरा है खुद बखुद ग्लो करने लगेगा आपके जो सेश्यल है वह भी आपके स्किन टोन के हो जाएगे और जो टैनिंग है वह भी साथ में नेकर जाएगी तो मैं यह नहीं कहती हूं कभी अपनी वीडियो में कि आप ये एक बर अपलाई किया और आपको बहुत बहुत रज़र जाएगा इसे यह एक नैच्रल रेमेडी है तो आपको इसे हमेशा हमेशा है ज लगाने के बार और एक बार में यह नहीं कहूंगी जादो हो जाएगा हल्का रिजर्ट आपको एक बार में दिखेगा जब रेगुलर यूज करेंगे तो आपको अपने आपी परक्नेश्मी होने लगेगा तो बहुत यह प्लीट है और कोई अच्छी चीज नहीं है जो मार्चिक से लेकर आगी घर की घर में आपको इसे बेस ब्लीच करने माले है तो बहुत बाते होगे बाते करते हैं बंद और वीडियो को शुरू करते हैं उसके पहले अगर आपको इंस्ताग्राम पे पर आपकी कोई प्रॉब्लम है वो मेरे साथ करना चाहते हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर जरूर फॉलो करें और वहां पर मुझे ब्लियम करके पूछ सकते हैं जो भी आपका सवाल है अगर आप सब्सक्राइब आपको जवाब दोगी अगर कोई फोटो करना चाहते ह तो यहां पर मैंने एक आलू ले लिया है कच्छा आलू है इसे मैं छीड लेती हूं और यह मैंने क्यों लिया है क्योंकि इसके अंदर ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज होती है चहरे का रंग साफ करेगा साथ ही जो आपके बालो का कलर है उसे भी लाइट करेगा पिग्मेंटेशन की प्रॉब्लम है वो भी दूर करेगा बहुत सारे स्विगुण है तो यहां पर मैंने इसे कद्दू कस कर लिया है क्योंकि इसका हमें जूस निकालना है तो अब इसका जूस निकाल लेते हैं चननी से इस तरह से दबा दबा कर छानेंगे तो इसका जूस निकल जाएगा तो यहां पे मैं बहुत जादा juice की जुरुवत नहीं है यह एक आलो का मैंने juice निकाल लिया है अब यहां पे मैंने एक टमाटर लिया है जिसका हमें इसका भी रस निकाल ला है क्योंकि जो टमाटर होता है यह भी pigmentation को दूर करता है साथ ही इसमें bleaching properties होती है आपके चहरे का ज जो पोटैटो जूस था आलो का जूस था मैंने अलग कर लिया है थोड़ा सा मैंने टमाटर का जूस भी अलग कर लिया है और यहां पे दोनों चीजों को मैंने मिक्स कर लिया है तो यह दो चीज हमने मिक्स कर लिया दोनों में ही bleaching properties होती है तीसरी चीज जो मैंने यहां पे की रंगत को साफ करता है bleaching properties होती है अब इसके अंदर मैंने शहट डाला है क्योंकि इतनी सारी bleaching चीज़ें हमने इसमें डाली है तो इसलिए ड्राइनेस ना हो जाए हमारे चेहरे पे इसलिए मैंने शहट यह हमारी घर की बनी हुई ब्लीच करने के बाद जो सीरम लगा जाता है वो सीरम तैयार है तो अब मैं आपको दिखाती हूँ क्या करना है तो सबसे पहले मैं यहाँ पे अपने फेस पे कच्चा दूद लगा रही हूँ और कच्चा दूद आपने बहुत लोगों से सुना होगा कि रंग को साफ करता है यह भी एक ब्लीचिंग एजेंट होता है ब्लीच का काम करता है तो लगा के आपको छोड़ देना है सूखने के लिए और सूखने के बाद इसे वाश नहीं करना है ऐसे लगे रहने देना है इसके बाद हम यह ब्लीच लगाने वाले हैं जो हमने ब्लीच बनाई है तो इसे म खास बात है कि कोई इसमें जलन नहीं होती है तो यहां पर मैंने इसे सूखने के लिए छोड़ दिया था और अब इसे खाली पानी से आपको हलका-लका स्क्रब करते वे धो देना है आप देख सकते हैं मेरे चहरे पर कैसा ग्लो आ गया है अब इसके बाद इस सीरम को लगाना ह है सूखने के लिए तो यहां पर मैं अपना फेस वाश करके हाती हूँ फृर आपको दिखाती हूँ इसका रिजर्ट तो यहां पर मैंने अपने फेस को धो लिया है और पहले से अच्छा गलो देख सकते हैं आप मेरे चहरे पर मैं यह नहीं कहूंगी कि एक बार में ही आप बहुत अच्छा रिज़र्ट मिल जाएगा जब आप इसे रेगलर लगाएंगे तो आपको डेफिनेटली बहुत अच्छा रिज़र्ट मिलेगे साथी दूसलों के साथ शेयर करेंगा ताकि और लोग भी इस इसका फायदा उठा करें चैनल पर पहली बार आए हैं सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके जरूर चाहिएगा तो आपको बहुत है है और तो से मिलती हो इसके और भी नहीं नहीं इंटरस्टी वीडिव शिता ते लेंगों बाई